ऐसे लोग बहुत सारे हैं ऐसे लोग बहुत सारे हैं जिन्हें इकल की लोंग कहीं मिल जाती है तो वो आपने आपको सब्सक्राइब लगते हैं तो क्या राजस्थान में कुछ बड़ा होने वाला है क्या राजस्थान में कोई बड़ा खेला हो सकता है क्योंकि आज पूर्वसीयम वसुंदरा राजे अब सियासत में आर पार करने के लिए आकरी दाफ चलने वाली है। क्योंकि पूर्वसीयम वसुंदरा राजे की बातों से ऐसा ही लग रहा है। एक बार फिर ठेरे हुए पानी में कंकर फेंट दिया है उन्होंने। वसुंदरा राजे ने जैपूर में एक समारों के दौरान कहा कि लोगों को पीतल की लौंग क्या मिल जाती है वे खुद को सराफ समझ बैठते हैं। उस बयान को अला कमान और सीयम भजनलाल शर्मा की आलोचना के तौर पर भी देखा जा रहा है। वसुंदरा राजे की ये टीस ऐसे ही नहीं है। 2023 वधानसमा चुनाव में वसुंदरा राजे राजस्थान में बीजेपी की और से मुख्यमंतरी पत की मजबूत दावेदार थी। पार्टी ने पहले बगेर सीयम फेस के चुनाप लड़ने का अलान किया और फिर जीत के बाद भजनलाल शर्मा को सरकार की कमान सौन दे। करीब दस महीने पहले मुख्यमंतरी पत के लिए भजनलाल शर्मा के नाम का प्रस्ताव भी वधायक दल्की बैठत में वसुंदरा राजे से ही रखवाया गया। तब से ही वसुंदरा के सियासी करियर को लेकर कयासों का दौर चलता आया। ऐसे लोग बहुत सारे हैं। ऐसे लोग बहुत सारे हैं। तो वो अपने आपको सरफ माइने लगते ही। इस बाते कशा से आपने पसकी क्रेंड चाहिए। और मैं आज ही एक जहना चाहूंगी कि चाहत बेशक आस्मा चुने की रखो। चाहत बेशक आस्मा चुने की रखो लेकिन पाओ हमेशा धर्टी पर रखो यह सबसे बड़ी बात है नहीं बन पाए उनका नाम सबसे आगे चल रहा था लेकिन उनकी जगा भजनलाल शेहमा को मुख्यमंत्री बना दिया गया यही उनकी नाराजगी का खारण हो सकता है और इससे पहले 24 जून 2024 को वसंदरा राजे ने बाला बदलने वाले नेताओं पर भी निशाना साधा था राजे ने कहा कि आज लोग उस उंगली को पहले काट देते हैं जो से पकड़ कर वो चलना सीखते हैं वसंदरा का ये बयान उन नेताओं की तरफ इशारा माना गया जो पाला बदल रहे थे इतना ही नहीं वसंदरा अफुल एक्शन में नजरा रही हैं वसंदरा राजे सिंध्या ने हाल ही में 15 निर्दली विधायकों से बैठक की साथी पार्टी में समर्थक विधायकों के साथ भी वसंदरा अलग मन्थन अलग-अलग मुद्धो बर मन्थन करती हुई नजराई पूर्वसीम वसंदरा चुनाफ के बाद से ही साइलेंट रही लेकिन पार्टी कारिक्रमों से उन्होंने दूरी बनाय रखी अब राजस्थान में उप्चुनाफ से पहले वसंदरा अचानक मुखर हो गई है वसंदरा राजे राजस्थान बीजेपी का पावर सेंटर हुआ करती थी लेकिन पिछले एक साल में ही परस्थतियों ने ऐसी करवट लिए कि वो हाशिये पर चली गई सकता परिवर्तन का असर कहें या कुछ और जो नेता विधायक पहले वसंदरा के चक्कर काटा करते थे अब दूरी बना रहे हैं उनकी ये टिपणी नेताओं के वैभार में खोद को लेकर आए बदलाव को लेकर निराशा बता रही है सरकार में नहीं तो संगठन में ही सही या फिर कोई और जिम्यदारी महरानी अब तेवर दिखा रही है वसंदरा का ताजा बयान अपना खोया सियासी वैभाव पानी की कोशिश है या फिर राजस्थान के सियासत पे ये बड़ा बदलाव का संकेत है अब वसंदरा राजे की नाराजगी के क्या माइने है सवाल ये भी है कि वसंदरा राजे के साथ कितने विधायक है वैसे कोई भी विधायक खुलकर अभी समर्थन में नहीं है लेकिन अगर वसंदरा कोई बड़ा स्टैंड लेंगी तो क्या हो सकता है क्या वसंदरा की नाराजगी इतनी बढ़ जाएगी कि वो बीजेपी को तोड सकती है क्या वसंदरा बीजेपी को डैमिज कर देंगी आने वाले दिनों में राजस्थान में उप्चुनाव होने है उप्चुनाव में बीजेपी की ट्राक रेकॉर्ड अच्छा नहीं रहा पिशले 10 सालों में 17 सीटों पर राजस्थान में उप्चुनाव हुआ जिसमें बीजेपी महस 4 सीटी जीत पाई जबकि कॉंग्रस 12 सीटों पर जीत हासल कर पाई थी ऐसे में कॉंग्रस भी वसंदरा की नाराजगी को हवा देने की पूरी कोशिश करेगी ताकि वो एक तीर से दो शिकार कर सके ऐसे लोग बहुत सारे रशाब जिने इकर की लोग कहीं मिल जाती है तो वो अपने आपको सरा आप माईने लगते हूँ को यह व बाहता हुम